Hello traders, welcome to price action matter. दोस्तों यहाँ पे हम लोग काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ स्टॉक्स की जो होती है, शेयर मार्केट से रिलेटेड जो न्यूज़ होती है, कौन से इंपॉर्टेंट स्टॉक्स हैं, सारे सब कुछ शेयर करते हैं, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे हम लोग यहाँ पे। और दूसरी चीज़ ये है कि जो भी मैं चीज़ें बताता हूँ उसके साथ ही साथ मैं आपको प्राइस एक्शन से रिलेटेड भी चीज़ें बताता हूँ, क्योंकि अल्टीमेट गोल दोस्तों यही है मेरा, आपको प्राइस एक्शन सिखाना। बट कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छा ट्रेडर बनने के लिए आपको मार्केट में क्या चल रहा है, कौन से स्टॉक्स में मोमेंटम आएगा, क्या रहने वाला है, तो वो सारी चीज़ें जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो एज अ होल मैं आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें बताता हूँ। तो यहाँ पे जैसे सबसे पहले तो आप, मैं आपको ये चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि जैसे NIFTY में आज देखो आप ऑलमोस्ट एकदम फ्लैट NIFTY रहा है, ठीक है। पूरे दिन भर जो है NIFTY ऑलमोस्ट एक, एक रेंज में था और उसके बाद फिर ऑलमोस्ट फ्लैट कहीं जाके बंद हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं अगर मार्केट फ्लैट है तो कुछ इस टाइप से एक कैंडल बनती है, आपको पता होगा इस कैंडल को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो स्पिनिंग कैंडल बनी है तो कहीं ना कहीं अब यहाँ से मार्केट अब आगे एक ट्रेंडिंग वेव डिसाइड कर सकता है। उन सारी चीज़ों को भी हम लोग आगे देखेंगे। अभी पहले तो एक बार ज़रा सा एक मार्केट का क्या मूड है वो भी देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप देखोगे कि कुछ ऑलमोस्ट सारे जो सेक्टर्स थे NIFTY के ऑलमोस्ट सब फ्लैट थे, केवल NIFTY ऑटो को छोड़ के, ठीक है। तो आपको पता होगा ऑल ऑलमोस्ट दो हफ्तों से मैं आपको NIFTY ऑटो के लिए बोल रहा हूँ और काफ़ी अच्छे से NIFTY ऑटो बुलिश है, क्योंकि आपको पता है आगे आने वाले टाइम में अभी सेल्स बढ़ेंगी क्योंकि फेस्टिव सीजन आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे हीरो मोटोकॉर्प आज काफ़ी बढ़ा, अब इधर पे आप देखो ऑलमोस्ट आज के दिन इतने स्टॉक्स में आपको एक अपसाइड दिखाई दिया और ऑलमोस्ट एक हज़ार मतलब वन वन का रेशियो ही है ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इधर पे इस तरीके से दोस्तों अब यहाँ पे ग्लोबल इंडाइसेस की बात कर लेते हैं। ग्लोबल इंडाइसेस में दोस्तों आपको क्या दिखाई दे रहा है कि जो हमारा गिफ्ट NIFTY भी ऑलमोस्ट फ्लैट है और इधर यूरोपियन जो डाउ जोन्स है आपका, डाउ जोन्स भी इससे पहले वाले सेशन में थोड़ा सा पॉजिटिव ही था, काफ़ी अच्छे से गिरने के बाद में रिकवर किया था। अब इधर दोस्तों आप देखोगे तो यूरोपियन जो मार्केट है वहाँ पे भी ऑलमोस्ट एक पॉजिटिवनेस है और इधर जर्मन मार्केट में दोस्तों थोड़ा सा एक मतलब ये न्यूट्रल ही मैं कहूँगा। तो कुल मिला के दोस्तों जो अभी हमें समझ में आ रहा है तो पॉजिटिव टू न्यूट्रल है अभी माहौल, ठीक है। निगेटिव कहीं नहीं दिख रहा है। निगेटिव दोस्तों कहाँ पे है तो वो भी थोड़ा सा देखते हैं। तो दोस्तों ये है निगेटिव, ठीक है। क्रूड ऑयल दोस्तों मैं काफ़ी टाइम से दोस्तों क्रूड ऑयल जो है बैक टू बैक अभी चार परसेंट बढ़ा, फिर कल रात को ये ऑलमोस्ट फाइव परसेंट अप था, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख रहे हो ना क्रूड ऑयल में कितनी अच्छी सी यहाँ पे तेज़ी हो रही। तो दोस्तों ये जो चीज़ है ना ये आगे दिक्कत दे सकती है अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस नहीं सही हुए तो कहीं ना कहीं दोस्तों फिर आपको कुछ स्टॉक में प्रेशर देखना पड़ेगा, स्पेशली उन स्टॉक्स में जहाँ पे क्रूड ऑयल उनके लिए एक रॉ मटेरियल है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अब बात कर लेते हैं जैसे गोल्ड सिल्वर, इनके भी प्राइजेस में कहीं ना कहीं डिमांड इस टाइम ज़्यादा है तो यहाँ पे एक राइज हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों आगे बात करते हैं जो आज के टॉप गेनर और टॉप लूजर्स थे, तो टॉप गेनर्स में आप देखो ऑटो के स्टॉक, ठीक है, हीरो मोटोकॉर्प, जे एस डब्ल्यू स्टील, ठीक है, टाटा स्टील। दोस्तों अगर आपने कल का मेरा वीडियो नहीं देखा है, कल मैंने स्विंग ट्रेड के ऊपर एक स्पेशली वीडियो बनाया था जिसमें मैंने टाटा स्टील को कवर किया है और आप देखो आज ही यहाँ पे ऑलमोस्ट दो परसेंट बढ़ा है, ठीक है, बट अभी इसमें मोमेंटम और भी आएगा, तो उस वीडियो को ज़रूर से देखना, ठीक है। अब इधर पे देखो आप एल टी आई माइंड ट्री, ठीक है, इसको भी हम लोगों ने पहले कवर किया हुआ है, ठीक है। अब इधर एशियन पेंट दोस्तों जैसा बताया, क्रूड ऑयल अगर बढ़ेगा तो फिर ये पेंट्स के स्टॉक्स में आपको एक गिरावट देखने को मिलेगी, प्रेशर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इधर आप देखो तो इंडसइंड बैंक हो गया, टी सी एस ऑलमोस्ट डाउन है क्योंकि इनका भी रिजल्ट उतना सही नहीं था, तो दोस्तों इस हिसाब से यहाँ पे स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। अब आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होगे कि ये डिविस लैब और सिप्ला ये काफ़ी टाइम से गिर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एक अच्छा रनअप आ चुका है, तो जैसे ही सही वैल्यू पे आ गए तो इन स्टॉक्स में भी एक एक्यूमुलेशन लोग स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग आगे बात कर लेते हैं कि कौन से जो हमारे डिलीवरी कहाँ पे हाईएस्ट है, कहाँ पे market माल उठा रही है। तो जैसे आप देखोगे तो इधर पे आपको एन टी पी सी ब्रिटानिया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया से डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इधर पे आप देखोगे तो Bajaj auto, H D F C bank, दोस्तों एच डी एफ सी को इस टाइम काफ़ी अच्छे आपको वैल्यू पे मिल रहा है, तो यहाँ से आपको कहीं ना कहीं एक्यूमुलेट करना चाहिए, अपनी वॉच लिस्ट में तो ज़रूर से ऐड करना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों इधर पे आप देख पा रहे होगे हिंदुस्तान यूनिलीवर, ये सारे स्टॉक्स दोस्तों ना कब ये दस पंद्रह परसेंट बढ़ जाएंगे आपको भी पता नहीं चलेगा। अभी ये कहीं ना कहीं बहुत सही जगह मिल रहा है, हिंदुस्तान हो गया आपका, एच डी एफ सी हो गया, ब्रिटानिया हो गया, तो और ये टी सी एस दोस्तों, ठीक है। तो इन इन चार स्टॉक्स तो ज़रूर से आप स्टडी करने के लिए अपनी वॉच लिस्ट में रखना। आप दोस्तों कुछ न्यूज़ के बारे में देख लेते हैं, तो न्यूज़ में देखो क्या है कि जैसे H D F C life insurance है, तो इधर पे एक रिपोर्ट आई है, ठीक है, एम के ग्लोबल फाइनेंस की, तो इन्होंने भी इसके टारगेट सेट करे हैं कि आने वाले टाइम में इसमें एक अच्छा सर्ज देखने को मिलेगा, जैसा इनका रिपोर्ट बोलता है। तो दोस्तों जैसे आपने अगर इससे पहले का सेशन देखा होगा तो अभी क्या है ना, market में एक एक्सपेक्टेशंस है कि जो इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी का अच्छा खासा एक प्रॉफिट यहाँ पे रहेगा, तो उसी को लेके यहाँ पे जो एनालिस्ट हैं वो ये सारी चीज़ें बता रहे हैं हम लोगों को, ठीक है। अब इधर पे आप देखोगे तो एक गति करके दोस्तों कंपनी है, इनका काफ़ी मतलब वेरियस बिजनेस है, मेनली इनका डिलीवरी का बिजनेस है, ठीक है, जैसे तो उसमें आप देखोगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट फोर्टीन परसेंट की एक आपको अपसाइड दिखाई दे रही है, ठीक है। इसको भी अभी इसके चार्ट को देखेंगे हम लोग। अब यहाँ पे आप देखोगे तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो अभी फेस्टिव सीज़न आ रहा है ना, तो इनके ऑर्डर्स बढ़ गए हैं, काफ़ी हाई डिमांड में ऑर्डर्स आए हैं, इसी वजह से दोस्तों market में एक पॉजिटिव न्यूज़ थी। दोस्तों एक ये कंपनी है स्किपल लिमिटेड, तो इसमें भी दोस्तों कहीं ना कहीं इनको एक इतना बड़ा एक ऑर्डर बैग हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भी इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है, इसको भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। हालांकि इसका जो प्राइस है दोस्तों अभी थोड़ा सा फेयर वैल्यू पे नहीं है, काफ़ी चढ़ चुका है स्टॉक, इसलिए मैं इसको नहीं कवर कर रहा हूँ। अब दोस्तों आगे बात करते हैं ये फेडरल बैंक। तो फेडरल बैंक में दोस्तों जो इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट आए ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं आप देखोगे तो क्या है, प्रॉफिट इनका कितना हुआ है, काफ़ी ज़्यादा हुआ है, ठीक है। तो ये काफ़ी हाईएस्ट एवर है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आगे आने वाले टाइम में इसमें हमें और तेज़ी दिखाई दे सकती है, तो इसके भी चार्ट्स में भी हम लोग सब देखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं दो चीज़ों की, जैसे फर्टिलाइजर स्टॉक मैंने आपको बताया था इसराइल हमास वास में वॉर जो हो रहा है, तो उसमें किस कौन से स्टॉक से फ़ायदा होगा, तो कहीं ना कहीं केमिकल से रिलेटेड जो स्टॉक हैं उनके प्राइसेस हाइक हो रहे हैं, इस वजह से ये आपको स्टॉक रखने चाहिए। और इसमें भी अभी मैं आपको एक स्टॉक मैंने सेलेक्ट किया, वो भी अभी आगे बताऊंगा। और आगे दोस्तों ये ऑटो सेक्टर, इसके बारे में तो ऑलमोस्ट हम आपको बता ही चुके हैं। तो अब यहाँ से दोस्तों एक बार थोड़ा सा एक बार हम लोग यहाँ पे NIFTY की ऑप्शन चैन देख लेते हैं। तो ऑप्शन चैन में हमें क्या दिखाई दे रहा है, कहाँ पे हमें रेसिस्टेंस बड़ा दिखाई दे रहा है। तो ऑलमोस्ट दोस्तों 19,800 एक बार फिर से काफ़ी बड़ा रेसिस्टेंस है। और सपोर्ट की अगर बात करें हम लोग तो 19,700, ठीक है। और उसके बाद में जो दोस्तों 19,600, और इधर पे आप देखोगे तो फिर हमें यहाँ पे सीधे जो एक बड़ा जो एक हर्डल दिखाई दे रहा है ऑलमोस्ट 20,000 के पास में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से हमें ये इंपॉर्टेंट लेवल पता चल गए हैं। और एक बार को मैं आपको ज़रा सा पीसीआर भी दिखाना चाहूँगा। आप देखोगे तो पीसीआर जो है ना पिछले 3 दिन से दोस्तों डाउन हो रहा है, ऑलमोस्ट आज एक के नीचे आ गया। तो मतलब कहीं ना कहीं market में एक सेलिंग प्रेशर के लिए मूड बन रहा है, क्योंकि अभी मतलब अभी ऐसा नहीं कि सेलिंग आ जाएगी, एक से नीचे हो गया तो market गिर ही जाएगा, ऐसा भी नहीं है दोस्तों। अभी क्या है ना, market पॉजिटिव टू न्यूट्रल है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे एक बिल्डअप सा हो रहा है। अब देखते हैं दोस्तों, अगर market में कोई न्यूज़ आती है या कुछ गलत न्यूज़ आ जाती है, या ये जो अभी वॉर का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो क्रूड के प्राइसेस जो बढ़ रहे हैं ना, वो एक बड़ी चीज़ है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से market में अभी कहीं ना कहीं एक मोमेंटम नहीं आ रहा है। और शायद कल का दिन काफ़ी एक इंपॉर्टेंट डे होगा, जैसे चार्ट्स में हमें दिखाई दे रहा है। तो अभी चार्ट्स में भी देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे आप देखोगे तो nifty में ऑलमोस्ट एक काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे एक न्यूट्रल कैंडल बना है, ठीक है। तो न्यूट्रल कैंडल है दोस्तों। अब इसको जो है ना हम लोग 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलते हैं, वहाँ पे स्टडी करते हैं इसको कि यहाँ पे हमें क्या ट्रेड प्लान रखना चाहिए। तो दोस्तों आप देखोगे ऑलमोस्ट आज के दिन जो market है यहाँ पे ही खुला, मूविंग एवरेज से यहाँ से बाउंस किया और बाउंस लेने के बाद में ऑलमोस्ट यहाँ पे एक फ्लैट रेंज में हो गया, ठीक है। हालांकि यहाँ से इसको इस तरीके से कंटिन्यू करना चाहिए था, बट कहीं ना कहीं दोस्तों ये लेवल को नहीं निकाल पाया है market. तो यहाँ से दोस्तों, लेकिन दोस्तों यहाँ से आप एक चीज़ और भी नोटिस करो कि यहाँ से ये गिरा नहीं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे होल्ड कर रहा है, तो market में कुछ तो स्ट्रेंथ है। तो अभी जब तक से दोस्तों ये मूविंग मूविंग एवरेज जब तक से इंटैक्ट रहते हैं तो मैं यही कहूँगा कि आपको एक डाउन साइड के लिए अभी नहीं सोचना चाहिए। और यहाँ से अगर जैसे कल के दिन यहाँ पे आपको एक ट्रेड शायद मिल सकता है, ठीक है, ये लेवल ब्रेक होंगे अगर market अगर फ्लैट खुल के इस टाइप से फ्लैट खुलता है या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे और फिर ब्रेकआउट देता है, तो ये बेस्ट सिनेरियो होगा। एक बहुत ही बढ़िया यहाँ पे दोस्तों एक ट्रेड मिलेगा और ऊपर के टारगेट्स भी आपको ऑलमोस्ट दिखाई दे ही रहे हैं, ठीक है। तो और एक एक आप इसको भी रेसिस्टेंस मान सकते हो इस पर्टिकुलर पॉइंट को, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया हमारे nifty का। बात कर लेते हैं ज़रा सा BANK NIFTY में, ठीक है। तो BANK NIFTY में भी आप देखोगे तो ऑलमोस्ट उसी काइंड ऑफ पैटर्न बना है जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस भी किया था। और यहाँ से दोस्तों देखिए आप एक अच्छा ट्रेंडिंग वेव आया, उसके बाद market थोड़ा वोलेटाइल हुआ, अब एक रेंज में फंस चुका है, ठीक है। अब जब ये रेंज ब्रेक होगी तब यहाँ पे डिसाइड होगा कि किस तरीके से कहाँ market मूव करेगा। वैसे फिलहाल BANK NIFTY nifty के कंपेयर में थोड़ा सा वीक दिख रहा है चार्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अभी जैसे कि एक बार हम लोग वन आवर टाइम फ्रेम में भी देखते हैं तो आप देखोगे अगर यहाँ से ये डाउन पे आता है ना तो काफ़ी एक यहाँ तक कि हमें टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ से ये गिरता है ऑलमोस्ट फोर्टी फोर थाउजेंड दोस्तों पहला टारगेट होगा, ये सेकंड टारगेट है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे भी एक थोड़ा सा बेयरिश प्रेशर है यहाँ पे, ठीक है। तो इस ये हो गया दोस्तों BANK NIFTY के बारे में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक की। तो जैसे सबसे पहले दोस्तों गति है, ठीक है, गति को काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स मिले हुए हैं। तो यहाँ पे एक बार इसका चार्ट हम देखते हैं दोस्तों। आज ही के दिन दोस्तों ऑलमोस्ट तेरह चौदह परसेंट बढ़ गया है। तो अब इसको कैसे हमें ट्रेड करना है दोस्तों, तो ये वन आवर टाइम फ्रेम का चार्ट खुला है। अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ आपको एक इस तरीके से एक फिबोनाची लेना है, ठीक है। अब आप देखोगे तो ये लेवल दो निकल के आ रहे हैं ना, ज़ीरो पॉइंट फाइव और ज़ीरो पॉइंट सिक्स का। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन लेवल्स को आप मार्क कर लो और थोड़ा सा दोस्तों प्राइस एक्शन को मिला के मार्क किया जाता है, ऐसा नहीं कि एग्जैक्ट वहीं पे, ठीक है। तो ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे कहीं ना कहीं निकल के आ चुका है हमारे लिए। तो अब अगर कल के दिन आपको अगर मौका market देती है यहाँ पे बाय करने का, तो यहाँ से आप बाय कर सकते हो, ठीक है। और या तो फिर दोस्तों यहाँ पे कंसोलिडेशन होगा अच्छे से, फिर आप बाय करना, अगर ब्रेकआउट होता है तो भी सही है, और या तो मतलब टाइम करेक्शन हो या फिर प्राइस करेक्शन, ठीक है। तो जैसे प्राइस नीचे आता है तो ये हमारा हो गया प्राइस करेक्शन, ठीक है। तो अगर यहाँ पे इस लेवल पे कहीं मिलता है तो यहाँ पे डेफिनेटली आपको एक्यूमुलेट करना चाहिए और फिर यहाँ से आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। बट एक चीज़ और बता दूँ, जैसे कभी कभी इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनती है ना, तो ऑलमोस्ट फिर नए बायर्स उसमें उतना एंट्री नहीं लेते हैं, क्योंकि अगर जो यहाँ पर नए बायर्स आएंगे तो वो अपने स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे और उनको यहाँ ही रखना पड़ेगा ना, तो इतने बड़े स्टॉप लॉसेस कौन लेगा। तो इसीलिए दोस्तों जब थोड़ा नीचे आएगा यहाँ से एक अच्छी एंट्री मिलेगी, यहाँ स्टॉप लॉसेस भी छोटे मिलेंगे, तो यहाँ सेकंड पुल बैक में ही लेंगे, ठीक है। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं, एक बार इसको मैं आपको बड़े टाइम फ्रेम में भी दिखा देता हूँ। कुछ इस टाइप से सेटअप इसमें बना है, आप देखोगे तो कोई स्टॉक बहुत ज़्यादा भी महंगे वैल्यूएशन पे नहीं है, ऑलमोस्ट काफ़ी सही जगह पे आपको ये मिल रहा है, ठीक है। आप इस टाइप से देखो तो काफ़ी बढ़िया जगह है और ये एक इंपॉर्टेंट लेवल भी था, ऑलमोस्ट वहीं पर अभी ये स्टॉक खड़ा हुआ है। तो यहाँ से हमको आने वाले टाइम में यहाँ तक के टारगेट तो ईजिली भी मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं एक बार फेडरल बैंक की। तो फेडरल बैंक में आपको जैसे रिजल्ट अच्छे आए हैं, अभी क्या इसमें हमें करना चाहिए, ठीक है। तो इसको एक बार वीकली टाइम फ्रेम में हम लोग स्टडी करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे तो ऑल्दो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे इस तरीके से काफ़ी अच्छे से एक रैली यहाँ पे आया है, ठीक है। तो अभी कहीं ना कहीं ये कंसोलिडेशन फेज़ में है, तो ऊपर के लिए दोस्तों ये लेवल मार्क कर लेते हैं। अब अब चलते हैं हम लोग दोस्तों वन डे टाइम फ्रेम में, तो वहाँ से मैं थोड़ा सा आइडिया लगेगा कि, कि इस तरीके से दोस्तों ये एक, एक रेंज में यहाँ पे फंसा हुआ है और जब भी ये रेंज ब्रेक होगी, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा। मैं अभी नहीं कहूँगा कि आप इसको ख़रीदो। डेफिनेटली अगर यहाँ से नीचे आके यहाँ मिलता है या इस रेंज में मिलता है तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा बाय होगा, मतलब एक वैल्यू बाइंग जगह पे बाय होगा। बट अगर ये क्योंकि रिजल्ट अच्छा है, कल को ये ऊपर जाता है तो रीटेस्ट करने देना, एक बार रीटेस्ट करके ये फिर ऊपर जाने देना, ठीक है। जनरली मैंने ऑब्जर्व किया है कि अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं ना और अगर प्राइस ओवर वैल्यूड होता है तो वहाँ से स्टॉक गिरता है, क्योंकि जब रिजल्ट अच्छे आते हैं तो रिटेलर्स घुस जाते हैं खरीदने के लिए, तो उसी दिन दोस्तों डंप हो जाता है, ठीक है। तो अभी आज देखोगे आज रिजल्ट सही आए तो यहाँ पे एक हमें रेड कैंडल देखने को मिल रहा है, तो अभी थोड़ा सा स्टेबल होने देना, या तो यहाँ पे लेना या तो ये ब्रेकआउट हो जाए तब लेना। ये जो आपका जोन है यहाँ पे आपका नो ट्रेडिंग जोन है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आगे बात कर लेते हैं भाई H D F C life insurance की। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, बहुत ही बढ़िया दोस्तों, मेरे अकॉर्डिंग एक काफ़ी बढ़िया यहाँ पे सेटअप देखने को मिल रहा है। कुछ इस तरीके से एक ट्रेंड ट्रेंडिंग वेव थी और फिर यहाँ पे आपको एक कहीं ना कहीं साइडवेज देखने को मिल रहा है market, और कुछ इस टाइप से अभी market में एक, एक पोल एंड फ्लैग वाला पैटर्न बना है, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ दिख रहा होगा, ठीक है, इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आपको ये पैटर्न दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे करना क्या है, ठीक है, तो वो भी थोड़ा सा समझ लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे जैसे ये जो पर्टिकुलर एरिया है ना, ये जो ट्रेंड ऐसे है, यहाँ पे ये ब्रेक भी हो गया ऑलमोस्ट, और यहाँ पे हमें मूविंग एवरेज का भी सपोर्ट दिख रहा है। ऑल्दो यहाँ पे एक ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है। यहाँ पे देखोगे ना, इसको मैं अगर पीछे बढ़ाऊंगा तो ये देखो आप, ये पहले रेसिस्टेंस था, ये सपोर्ट था, तो मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग जगह पे हमें ये चार्ट देखने को मिल रहा है। और इसीलिए दोस्तों जो एनालिस्ट हैं वो इसको आ, बोल भी रहे हैं इसके कि टारगेट इसके अच्छे आएंगे। तो दोस्तों यहाँ से अगर ये जाएगा तो मैं आपको बताता हूँ कि ऑलमोस्ट हमें यहाँ तक के टारगेट देखने को मिलेंगे ही सिक्स छः सौ अस्सी के आसपास, और जो फर्स्ट टारगेट होंगे वो कहीं ना कहीं हमें छः सौ पचास के आसपास प्लान करनी चाहिए। ऑल्दो बहुत छोटे टारगेट है, बट यहाँ से दोस्तों अगर ये कंटिन्यू होता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों फिर ये साढ़े सात सौ तक जाएगा, ठीक है। तो ये एक अच्छी जगह है ख़रीदने के लिए, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बताया है। और स्टॉप लॉसेस भी काफ़ी छोटे मिलेंगे, आप मूविंग एवरेज के नीचे भी रखोगे तो भी आपको काफ़ी बढ़िया स्टॉप लॉसेस मिलेंगे। एक बढ़िया ट्रेड है और कहीं ना कहीं अब ये धीरे धीरे बुलिश बुलिश वे में कन्वर्ट होता जा रहा है। देखोगे आर एस आई भी मोमेंटम गेन कर रहा है धीरे धीरे, और कुछ इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हुई है। बट अगर आप काफ़ी मतलब कि हॉरिजॉन्टल लेवल की बात करोगे तो इस लेवल के जब ऊपर जाएगा ये, ठीक है, ये लेवल है ऑलमोस्ट सिक्स फोर्टी फाइव का लेवल दोस्तों, इसके ऊपर जाएगा तब ये यहाँ पे ज़्यादा अच्छे से मोमेंटम आएगा। बट कहीं ना कहीं एक स्मार्ट ट्रेडर होता है वो नीचे ही बाय करता है, ठीक है। अब आगे दोस्तों बात कर लेते हैं deepakfertilizer की। तो deepakfertilizer में आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पे देखोगे, एक मिनट, तो आ, पहले तो मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में यहाँ पे दिखाता हूँ। अब आप देखो यहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया सा एक सेटअप है। ऑलमोस्ट market यहाँ पे एक वीक हुआ, गिरा, और फिर यहाँ पे डबल बॉटम पैटर्न आपको दिख रहा होगा, और यहाँ से ये ट्रेंड शिफ्ट हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों क्या है, इस तरीके से यहाँ पे आप देखोगे जब जब भी यहाँ पे ये जो लेवल है सात सौ दो का, जब ये ब्रेक होगा तो ऑलमोस्ट हमें काफ़ी लंबे टारगेट यहाँ देखने को मिलेंगे एक हज़ार तक का, और इधर पे पहला जो टारगेट होगा दोस्तों ऑलमोस्ट आठ सौ बीस रुपये तक का। तो ये जो दो टारगेट है मतलब काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखना आप। अब दोस्तों अगला बात कर लेते हैं ज़रा ashokleyland में, क्योंकि दोस्तों ऑटो के स्टॉक को कैसे भूल सकते हैं हम लोग। तो ऑलमोस्ट देखो आप ashokleyland में भी आप देखोगे ना तो एक बढ़िया सा यहाँ पे एक ट्रेंडिंग वेव आया। अब ये करेक्टिव वेव है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना है दोस्तों, यहाँ पे देखिए एक रेसिस्टेंस था और वहीं पे ही अब यहाँ पे एक सपोर्ट बन गया है, ठीक है। तो अभी भी यह ट्रेंड लाइन पूरी तरीके से ब्रेक नहीं हुआ है, तो अभी थोड़ा वेट करने का ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से जैसे ही ये लेवल ब्रेक होते हैं अप साइड के लिए, ये वाले लेवल्स, ठीक है, और तो यहाँ से एक अच्छा ट्रेड आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी आप अपनी वॉच लिस्ट में रखना और इसको ध्यान में रखना, ठीक है। अभी थोड़ा सा दोस्तों मैं ये कहूँगा कि अभी मूविंग एवरेज से थोड़ी डिस्टेंस में है, तो अभी यहाँ पे हो सकता है करेक्टिव वेव आ जाए, ठीक है, इसलिए पूरी क्वांटिटी में मत घुसना इसमें, या तो जब ये ऊपर के लेवल ब्रेक होते हैं तब आप घुसना, तब आपके स्टॉप लॉसेज यहाँ पे होंगे तो सही रहेगा। अभी आप घुसोगे तो स्टॉप लॉसेज ऑलमोस्ट अभी कुछ क्लियरिटी भी नहीं है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे एक मोमेंटम आ सकता है, और क्योंकि जिस तरीके से दोस्तों रिजल्ट्स आ रहे हैं और कहीं ना कहीं फेस्टिव सीज़न भी है, तो इसको ध्यान में रखना चाहिए आपको, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का analysis अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फिर दूसरे analysis में। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।